डियर स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है कार्यपालिका। सरकार के तीन अंग होते हैं, कार्यपालिका, विधानमंडल और न्यायपालिका। ये तीनों ही अंग अलग अलग प्रकार से कार्य करते हैं। कानून बनाना, ये कार्य विधानमंडल का या विधान विधायिका का होता है। कानूनों को लागू करना, ये कार्य कार्यपालिका के द्वारा किया जाता है। और कानून की व्याख्या करना और नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करना, ये कार्य न्यायपालिका द्वारा किया जाता है। हमारे प्रशासन के तीन अंग हैं, विधान पालिका या विधानमंडल, नंबर दो है कार्यपालिका और नंबर तीन है न्यायपालिका। कार्यपालिका सरकार का दूसरा महत्वपूर्ण अंग है। इसका कार्य सरकार की इच्छाओं को वास्तविक रूप देना है। कार्यपालिका में वे सब कर्मचारी और संस्थाएँ आ जाती हैं जिनका कार्य कानून के अंतर्गत राज्य की इच्छा को लागू करना होता है। प्रोफेसर गिलक्राइस्ट ने बड़े ही सुंदर शब्दों में कहा है कि कार्यपालिका सरकार की वह शाखा है जो कानून द्वारा प्रकट की गई लोगों की इच्छा को लागू करती है। गैटल लिखता है कि विशाल रूप में कार्यपालिका में वैधानिक एवं न्यायिक अधिकारियों को छोड़कर सभी कर्मचारी आ जाते हैं। इसमें सरकार की वे समस्त संस्थाएँ शामिल हैं जो कानून द्वारा प्रकट की गई राज्य की इच्छा को लागू करने से संबंधित हैं। यदि कार्यपालिका का विशाल एवं व्यापक अर्थ लिया जाए तो इसमें देश का कार्यकारी मुखिया, उसकी कार्यकारी परिषद अथवा मंत्री परिषद, मंत्रिमंडल तथा सभी स्तरों पर असैनिक कार्यकारी अधिकारी तथा कर्मचारी शामिल हैं। यदि कार्यपालिका अर्थ, कार्यपालिका का अर्थ सीमित रूप से लिया जाए तो इसमें देश का कार्यकारी मुखिया, उसकी मंत्री परिषद तथा मंत्रिमंडल शामिल होता है। अन्य शब्दों में कार्यपालिका के सीमित अर्थ में या सीमित अर्थ के अनुसार इसमें असैनिक अधिकारी तथा कर्मचारी शामिल नहीं होते। कार्यपालिका के प्रकार। कार्यपालिका भी कई प्रकार की होती है, जैसे कि वास्तविक कार्यपालिका और नाममात्र की कार्यपालिका। दूसरी होती है संसदीय कार्यपालिका और अध्यक्षात्मक कार्यपालिका। तीसरी होती है एकल कार्यपालिका और बहुल कार्यपालिका। चौथी होती है पैतृक और निर्वाचित कार्यपालिका और एक होती है मनोनीत कार्यपालिका। ये कार्यपालिका के अलग अलग प्रकार हैं। धन्यवाद।